आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Friends, आज के क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि हमें अलग-अलग वैरायटी मिल रही, मिलती है राइस की, मतलब चावल की market के अंदर। अब वो सारी जो वैरायटी होती है वो सारी वैरायटी एक दूसरे से रिसेंबल होती हैं। हमें इस चीज़ को एक्सप्लेन करना है कि ऐसा क्यों या कैसे होता है। तो अगर हम बात करें दोस्तों कि हमें अलग-अलग वैरायटी मिलेगी, ठीक है, कहाँ पे मिलती है वैरायटी ऑफ राइस, अलग-अलग चावल की वैरायटी मिलती है market के अंदर। तो ये जो चीज़ है ये एक ही चीज़ का रिजल्ट हो सकता है और ये किसका रिजल्ट है, it is the result of hybridization. Hybridization की वजह से हमें किसी भी चीज़ की अलग-अलग डिफरेंट वैरायटी देखने को मिलती है। अब ये जो होते हैं ये एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, ठीक है, तो ये एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। ये क्यों होता है, क्योंकि किसके ऊपर हम कहते हैं कि हाँ ये एक दूसरे से डिफरेंट हैं, क्योंकि उनके अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं वो क्या होते हैं, अलग होते हैं, because वो जेनेटिकली मॉडिफाइड होते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि वो अलग-अलग जीन्स, या फिर हम कह सकते हैं कि डिफरेंट जीन्स से वो क्या हुए हैं, मॉडिफाई हुए हैं। They are modified from, या फिर हम कह सकते हैं उनका जो हाइब्रिडाइजेशन हुआ है, उनका जो हाइब्रिड्स है वो कहाँ से, डिफरेंट जीन से है, इसीलिए उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो भी क्या हैं, डिफरेंट हैं। और यही रीज़न है या फिर यही इसका जस्टिफिकेशन है कि हमें market में अलग-अलग वैरायटीज़ ऑफ राइस मिलते हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।